नमस्कार, सूचना एवं जनसंपर्क विभाग की प्रस्तुति Himachal Bulletin में आपका स्वागत है। पेश है आज के समाचार। कांगड़ा जिला के तीन दिवसीय दौरे के पहले दिन आज मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर का गगल आगमन पर विधानसभा अध्यक्ष श्री विपिन सिंह परमार, मंत्रिमंडल के सदस्यों, विधायकों और स्थानीय लोगों ने स्वागत किया। मुख्यमंत्री ने आज धर्मशाला स्थित परिधि गृह में जनसंवाद हॉल का लोकार्पण किया। उन्होंने धर्मशाला में जनसमस्याएँ सुनी और अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए। आज धर्मशाला में मंत्रीगण, सांसद, विधायकों और जिला स्तर के अधिकारियों के साथ मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने बैठक की। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को विभिन्न विकासात्मक परियोजनाओं को समय सीमा के भीतर पूर्ण करने के निर्देश दिए। मुख्यमंत्री ने विधायकों से आग्रह किया कि वे सभी घोषणाओं के कार्यान्वयन की निगरानी सुनिश्चित बनाएँ ताकि इन्हें निर्धारित अवधि के भीतर पूरा किया जा सके। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार जिला कांगड़ा के विकास पर विशेष बल दे रही है। मुख्यमंत्री ने कहा कि जिला कांगड़ा में स्वास्थ्य संस्थानों में चिकित्सकों और पैरामेडिकल स्टाफ के रिक्त पद शीघ्र भरे जाएँगे। जिला के सभी प्रमुख अस्पतालों में विशेषज्ञ चिकित्सक उपलब्ध करवाने के प्रयास किए जाएँगे। श्री जयराम ठाकुर ने कहा कि कोविड 19 महामारी के कारण राज्य में विकास की गति प्रभावित हुई है, लेकिन सरकार विभिन्न विकासात्मक परियोजनाओं को समय सीमा में पूर्ण करने के लिए कृतसंकल्प और निरंतर प्रयत्नशील है। इस वर्ष राज्य स्तरीय स्वतंत्रता दिवस समारोह 15 अगस्त 2020 को जिला कुल्लू में मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में आयोजित किया जाएगा। शिक्षा मंत्री श्री गोविंद सिंह ठाकुर भी मुख्यमंत्री के साथ समारोह में उपस्थित रहेंगे। हिमाचल प्रदेश विधानसभा अध्यक्ष श्री विपिन सिंह परमार कांगड़ा में जिला स्तरीय समारोह की अध्यक्षता करेंगे। उनके साथ राज्य योजना बोर्ड के उपाध्यक्ष श्री रमेश धवाला भी उपस्थित रहेंगे। जल शक्ति मंत्री श्री महेंद्र सिंह ठाकुर जिला शिमला में जिला स्तरीय स्वतंत्रता दिवस समारोह की अध्यक्षता करेंगे। उनके साथ मुख्य सचेतक श्री नरेंद्र बरागटा भी उपस्थित रहेंगे। शहरी विकास मंत्री श्री सुरेश भारद्वाज सोलन में सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री श्रीमती सरवीन चौधरी ऊना में और तकनीकी शिक्षा मंत्री डॉक्टर रामलाल मारकंडा लाहौल स्पीति के केलंग में जिला स्तरीय स्वतंत्रता दिवस समारोह की अध्यक्षता करेंगे। ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री श्री वीरेंद्र कंवर जिला बिलासपुर में जिला स्तरीय स्वतंत्रता दिवस समारोह की अध्यक्षता करेंगे। उद्योग मंत्री श्री विक्रम सिंह मंडी में स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर राजीव सैजल जिला सिरमौर के नाहन में और बहुउद्देशीय परियोजनाएँ एवं ऊर्जा मंत्री श्री सुखराम चौधरी जिला किन्नौर में और वन मंत्री श्री राकेश पठानिया जिला चंबा में जिला स्तरीय स्वतंत्रता दिवस समारोह की अध्यक्षता करेंगे।
विधानसभा उपाध्यक्ष श्री हंसराज जिला चंबा में वन मंत्री के साथ उपस्थित रहेंगे। खाद्य नागरिक आपूर्ति मामले मंत्री श्री राजेंद्र गर्ग जिला हमीरपुर में जिला स्तरीय स्वतंत्रता दिवस समारोह की अध्यक्षता करेंगे। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर हिमाचल प्रदेश की जनता की आशाओं, आकांक्षाओं एवं अपेक्षाओं को जानने के लिए हमेशा प्रयासरत रहते हैं। कोरोना महामारी से उत्पन्न हुए संकट में भी मुख्यमंत्री वर्चुअली प्रदेशवासियों के साथ संपर्क में रहे और जनसमस्याओं को जानने का हर संभव प्रयास कर रहे हैं। इसी ध्येय को साकार करने की दृष्टि से मुख्यमंत्री प्रदेशवासियों के लिए एक कार्यक्रम शुरू करना चाहते हैं। ये कार्यक्रम सोशल मीडिया, रेडियो व टेलीविजन के माध्यम से माह में एक बार प्रसारित होगा। इस कार्यक्रम के लिए प्रदेश में आम नागरिक अपने सुझाव साझा कर सकते हैं। ये कार्यक्रम मन की बात की तर्ज पर आयोजित होगा। इस कार्यक्रम के माध्यम से राज्य का आम नागरिक मुख्यमंत्री तक अपने व्यक्तिगत विचार पहुंचा सकता है। निश्चित तौर पर ये कार्यक्रम आमजन के लिए सहायक सिद्ध होगा। इस कार्यक्रम का निर्माण हिमाचल प्रदेश सूचना एवं जनसंपर्क विभाग और हिमाचल माईगव द्वारा किया जाएगा। राज्य सरकार ने इस ऑनलाइन यानी वर्चुअल जनसंवाद कार्यक्रम के आकर्षक नाम के लिए प्रदेशवासियों से माईगव पोर्टल पर 15 अगस्त 2020 तक सुझाव आमंत्रित किए हैं। आकर्षक नाम सुझाने वाले प्रतिभागी को मुख्यमंत्री पाँच हजार रुपए की राशि बतौर इनाम प्रदान करेंगे। प्रदेश में कोरोना संक्रमण की जांच के लिए आज दो हज़ार तीन सौ छियासी लोगों के सैंपल लिए गए, जिनमें से छह सौ इक्यावन लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई है, जबकि एक हज़ार सात सौ इकतीस लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है। अभी तक एक लाख अट्ठावन हजार पाँच सौ चौबीस लोगों की जांच की जा चुकी है, जिनमें से एक लाख तिरपन हजार दो सौ छियानवे सैंपल की जांच नेगेटिव पाई गई है। आज तक प्रदेश में कुल 2,936 लोगों में कोरोना वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है, जिनमें से 1,811 लोग इस बीमारी से ठीक हो चुके हैं और एक हज़ार पचासी व्यक्ति उपचाराधीन हैं। Himachal Bulletin के इस अंक में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।